हेलो साथियों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और घर में सब कुशल मंगल होंगे। आज के इस छोटे से सेशन में हम बात करेंगे DELHI POLICE CONSTABLE के कंप्यूटर के सिलेबस की। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर कंप्यूटर भी दिल्ली पुलिस में आएगा और इसमें आप मुझे कंप्यूटर के क्वेश्चन पढ़ा दीजिएगा या कंप्यूटर का पूरा पार्ट हमें पढ़ा दीजिएगा। तो हम इस नए चैनल पर जिसका नाम है RMPV EDUCATION, इस चैनल पर कंप्यूटर की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले हम ये समझेंगे जो आपका दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम होने वाला है एग्जीक्यूटिव कांस्टेबल का, इसका कंप्यूटर का अगर आप पार्ट देखेंगे तो इसका सिलेबस क्या है, इस सिलेबस की हम बात करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। और कंप्यूटर में क्या-क्या आपको पढ़ना है वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो आप सभी जो आ चुके हैं क्लास में शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे और भी साथी इसको ज्वाइन कर पाएँ। सबसे पहले हम आपको बताते हैं जो DELHI POLICE CONSTABLE EXECUTIVE के जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आपको पता है, date for submission online application ये फर्स्ट सितंबर से लेकर आप थर्टी सितंबर तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी भी आपके पास टाइम है, अगर अभी आपने फॉर्म नहीं अप्लाई किया है तो आप दिल्ली पुलिस के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, last date and time for receipt of online application thirty September है और last date and time for making online payment ये भी थर्टी सितंबर तक आप पेमेंट कर सकते हैं ऑनलाइन। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें schedule for computer based examination, तो यहाँ पे दिसंबर 2023 दी गई है। अब आगे देखिएगा, ये इसमें सारे पोस्ट हैं, टोटल पद कितने हैं वो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस टोटल पद हैं DELHI POLICE CONSTABLE में। तो अभी अप्लाई नहीं किया है, आप अप्लाई कर सकते हैं। हम बात करेंगे इसके सिलेबस की। तो यहाँ पे देखो और भी इस पार्ट दिए गए हैं, जैसे जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स हो गया, रीजनिंग हो गया, न्यूमेरिकल एबिलिटी हो गया, लेकिन हमें बात करनी है कंप्यूटर के सिलेबस की। आप सभी के एग्जाम में अब आजकल कंप्यूटर बहुत आने लगा है, कोई भी आप एग्जाम ले लो उसमें कंप्यूटर के सवाल आने ही आने हैं। ठीक है, गुड मॉर्निंग अजीत जी, अनुकल्प पांडे जी, गुड मॉर्निंग। तो अगर हम यहाँ पर देखें जो हमारा दिल्ली पुलिस का एग्जाम होगा, इसमें अगर हम सिलेबस की बात करें कंप्यूटर की विशेष तौर से, तो इसमें कंप्यूटर फंडामेंटल आपको पढ़ना पड़ेगा, M S Excel, M S Word, communication, internet, W W W and web browsers. ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे, तो DELHI POLICE CONSTABLE में आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे कंप्यूटर के और मैक्सिमम मार्क आपको टेन यहाँ पे दिए जाएंगे। ठीक है, पूरा पेपर आपका नब्बे मिनट का होता है, इसमें सारे टॉपिक आएंगे। आप देखिए थोड़ा डिटेल में समझते हैं जो कंप्यूटर है उसमें हमें क्या पढ़ना पड़ेगा। तो कंप्यूटर फंडामेंटल हमें पढ़ना पड़ेगा। कंप्यूटर फंडामेंटल में जैसे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, यानी इनपुट डिवाइसेज हैं, आउटपुट डिवाइसेज हैं, ठीक है, सॉफ्टवेयर हैं, हार्डवेयर हैं, इन सब के बारे में हमें इस फंडामेंटल में जनरेशन ऑफ कंप्यूटर हैं, सब कुछ यहाँ पे पढ़ना होता है।
उसके बाद में एम एस ऑफिस में जैसे एम एस एक्सेल आया तो एक्सेल आपको पढ़ना पड़ेगा। एक्सेल के अंदर कौन कौन से टैब होते हैं, कौन कौन सी कमांड होती हैं, क्या क्या शॉर्टकट की हैं, वो सब चीज़ें एम एस वर्ड में ऐसे ही आपको फिर टैब, मेनू, कमांड वो सब पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद कम्युनिकेशन, उसके बाद इंटरनेट, तो ये पार्ट भी आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। W W W and web browsers, ठीक है। अब देखिए इसमें एलिमेंट्स ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग, जैसे में हमें वर्ड प्रोसेसिंग बेसिक्स समझना पड़ेगा, opening and closing document, text creation, formatting the text and its presentation feature, ये हमें समझना पड़ेगा। उसके बाद एम एस एक्सेल की बात करें तो elements of spreadsheet, editing of cell, function and formula, ये हमें अपना जो हमारा एक्सेल है उसमें ये टॉपिक पढ़ने पड़ेंगे, सब यहाँ पे डिटेल में दे रखा है। उसके बाद कम्युनिकेशन की बात करें तो बेसिक्स ऑफ ईमेल, यानी ईमेल के बेसिक्स को समझना पड़ेगा। सेंडिंग रिसीविंग ऑफ ईमेल्स, कैसे हम ईमेल भेज सकते हैं, कैसे रिसीव करते हैं, क्या क्या प्रोटोकॉल इसमें यूज होते हैं एंड इट्स रिलेटेड फंक्शंस। उसके बाद में इंटरनेट की बात करें तो W W W and web browsers, internet services on internet, U R L, H T T P, F T P, ये प्रोटोकॉल सब हो गए हैं। वेबसाइट्स, व्लॉग्स क्या होते हैं, वेब ब्राउजिंग सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, सर्च इंजन क्या होते हैं, चैट, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और ई बैंकिंग। तो थोड़ा यहाँ डिटेल में इन्होंने समझा रखा है कि भाई ये टॉपिक अगर आप पढ़ते हैं तो आपका जो कंप्यूटर वाला पार्ट है वो बहुत अच्छा होने वाला है, ठीक है। चलिए, गुड मॉर्निंग मुस्कान जी, गुड मॉर्निंग। तो अगर ये सारे टॉपिक आप पढ़ते हैं तो कंप्यूटर का पार्ट बहुत अच्छा होने वाला है। और ये सब हम लोग बहुत जल्द स्टार्ट कर रहे हैं, अभी मैं बता दूंगा आपको क्लास कब से स्टार्ट होगी। अगर हम यहाँ देखो शेड्यूल दिया गया है जो आपका, अगर हम यहाँ, सी जी एल की बात करें जो S S C C G L है, इसमें भी आपको कंप्यूटर का एग्जाम देना होता है मेंस में, तो कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपका जो एग्जाम शेड्यूल में दिया गया है वो 25, 26, 27 अक्टूबर है, है ना। और अगर हम सी एच एस एल की बात करें तो सेकेंड नवंबर को आपका एग्जाम हो रहा है। तो ये कुछ एग्जाम्स लगे हुए हैं, आप सबको अभी से लग जाना है अपने कंप्यूटर के एग्जाम की तैयारी में, है ना। आप सब तैयारी तो कर रहे होंगे, लेकिन कंप्यूटर का जो पार्ट है उस पर भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि विदाउट कंप्यूटर के आप इसमें क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। तो कंप्यूटर को भी आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। और ये सब आप सब यहाँ से जो मैं बैच आपके लिए लेकर आ रहा हूँ, ये बैच आप देखिएगा, ये आपको हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर मिलेगा। और फिफ्टींथ ऑफ सितंबर से, फिफ्टींथ ऑफ सितंबर से क्लास हमारी सुबह आठ बजे मॉर्निंग में लाइव होगी। तो ये लाइव क्लास आप सब करेंगे और इसमें हम कोशिश करेंगे कि जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं कंप्यूटर के, उनको डिस्कस करेंगे। यानी जो आपके दिल्ली पुलिस में क्वेश्चन आ चुके हैं, जो आपके पीछे सीजीएल में आ चुके हैं, सीएचएसएल में आ चुके हैं, उन टॉपिक को हम यहाँ पे लेकर आएंगे, उन प्रश्नों को हम यहाँ पर लेकर आएंगे और बहुत ही डिटेल में आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। तो ये न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, इसमें सीएचएसएल वाले बच्चे भी भाग ले सकते हैं, सीजीएल वाले भी ले सकते हैं और कांस्टेबल का जो एग्जाम है दिल्ली पुलिस का वो भी बच्चे इसमें आ सकते हैं। ये क्लास सभी के लिए हेल्पफुल रहने वाली है, जो अभी हम लोग 15 सितंबर से आपकी सुबह 8 बजे स्टार्ट करेंगे। क्लास इसी चैनल पर जहां पर आप लाइव हैं, इसी चैनल पर आप देखेंगे, यानी RMPV EDUCATION के यूट्यूब चैनल पर क्लास आपको मॉर्निंग में सुबह 8 बजे मिलेगी। तो जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिनका आगे जो मैंने बताया एग्जाम लगे हुए हैं, तो आप सभी को डेली क्लास करना है। क्लास बहुत ज़्यादा नहीं, 40 से 45 मिनट आपको बस देना है सुबह 8 बजे हमारे साथ में। और जैसे आप ये क्लास करोगे कंटिन्यू तो खुद आपको समझ आएगा कि यहाँ से कुछ आप सीख रहे हैं। और हम यहाँ पर जैसा मैंने कहा कोशिश करेंगे कि सभी प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को डिस्कस करें ताकि आपकी बेहतर तैयारी हो पाए। चलिए तो सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। छोटी सी जानकारी आप सबको देनी थी और 15 तारीख से आप सुबह 8 बजे RMPV EDUCATION के इस न्यू प्लेटफॉर्म पर उपस्थित होंगे। हम वहां पर आपको कंप्यूटर की क्लास लेकर आएंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you for watching.